हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आइए आज हम लोग अपने इस वीडियो सेशन में क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं इसकी चर्चा करते हैं। आज के अपने इस वीडियो सेशन में हम लोग CG पटवारी 2022 के एग्जाम में English के पूछे गए सभी प्रश्नों की चर्चा करेंगे। देखेंगे कि किस प्रश्न का क्या संभावित उत्तर हो सकता है और अगर हो सकता है तो क्यों हो सकता है। लेकिन इन सभी प्रश्नों को डील करने के पहले हम लोग इस बात पे चर्चा करेंगे कि अपने इस एग्जाम में English के कौन-कौन से टॉपिक से कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन पूछे गए। ठीक है, तो आइए फटाफट हम लोग अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं, आगे चलते हैं और सबसे पहले इन्हीं को हम लोग डील करते हैं। देखिए, आपके स्टेट बोर्ड के जितने भी एग्जाम होते हैं, विशेष रूप से CG में स्टेट बोर्ड के जितने भी एग्जाम होते हैं, चाहे वो व्यापम का एग्जाम हो, पटवारी का एग्जाम हो, हॉस्टल वार्डन का एग्जाम हो या इस तरीके के जितने भी एग्जाम होते हैं, इसमें नाउन से दो क्वेश्चन जरूर देखने को मिलते हैं। पहला क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है नंबर से, जिसमें हम लोग सिंगुलर से प्लूरल बनाना सीखते हैं। दूसरा क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है जेंडर का। इस एग्जाम में भी हम लोगों को यही देखने को मिल रहा है, नाउन से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन है नंबर का, दूसरा क्वेश्चन है जेंडर का। फिर नरेशन और वॉइस से एक एक क्वेश्चन हम लोगों को देखने को मिलते हैं। सिनोनिम से एक क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। इस बार इस एग्जाम में एंटोनिम से एक भी क्वेश्चन नहीं पूछे गए। आर्टिकल से एक क्वेश्चन हम लोगों को देखने को मिलते हैं अपने सभी एग्जाम्स में ऑलमोस्ट। ओ डब्ल्यू एस से एक क्वेश्चन देखने को मिलता है। प्रेपोजिशन से दो क्वेश्चन पूछा जाता है, ये ऑलमोस्ट हर एग्जाम में ऐसा ही होता है। ठीक है, तो प्रेपोजिशन से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, दो क्वेश्चन हर बार पूछे भी जाते हैं। पहला क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो होता है आपका प्रेपोजिशन का, अ, कॉन्सेप्ट बेस्ड सेक्शन से, जिसमें हम लोग इन, एट, ऑन, अपॉन ये सब जो पढ़ते हैं ये वाले सेक्शन से। और दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है आपके फ्रेजल वर्ब से। इस एग्जाम में भी हम लोगों को ये देखने को मिल रहा है। इसके बाद अगला क्वेश्चन इस एग्जाम में जो पूछा गया है वो है होमोफोन्स। होमोफोन्स को हम लोग हिंदी में कहते हैं श्रुति संभिन्नार्थक, जिनका English में प्रोनाउंसिएशन उच्चारण एक समान होता है, एक जैसा होता है, लगभग समान होता है, बट स्पेलिंग उनके अलग-अलग होते हैं, उनके मीनिंग और उनके यूसेज भी अलग-अलग होते हैं। ठीक है, तो इससे भी एक क्वेश्चन हम लोगों को देखने को मिला है। अब आइए फटाफट हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और डिस्कस करना शुरू करते हैं कि कौन से क्वेश्चन का क्या-क्या आंसर हो सकता है। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए जो पहला क्वेश्चन पूछा गया है, इसमें ये जो नाउन है काफ, इसके बारे में इसका प्लूरल पूछा गया है। हम लोगों ने बचपन से पढ़ा है कि यदि किसी भी नाउन के लास्ट में एफ या एफ ई लगा हो तो उसका सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए इस एफ या एफ ई को हम लोग यहाँ से रिमूव करते हैं और इसके बदले हम लोग क्या लिखते हैं, तो इसके बदले में हम लोग लिखते हैं वी ई एस।
तो आप सीधा ऑप्शन में चलिए और वी ई एस चेक कर लीजिए, एक ही ऑप्शन में है तो सीधी सी बात है कि ये हो गया हमारा आंसर। ठीक है, काफ का मतलब क्या होता है, तो काफ का मीनिंग होता है बछड़ा। ठीक है, चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, देखिए सामान्य तौर पे आपके क्वेश्चन का जो इंस्ट्रक्शन होता है वो क्वेश्चन के ऊपर में गिवन होना चाहिए, बट यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं, अपने इस पेपर में हम लोग देख पा रहे हैं कि कहीं पे इंस्ट्रक्शन ऊपर में गिवन है और कहीं पे बीच में या क्वेश्चन के बाद गिवन। इस क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे पढ़ना शुरू करते हैं। देखिए the prime minister lives, prime minister रहते हैं, कहाँ रहते हैं भाई, टेन डाउनिंग स्ट्रीट में, मतलब ये गली मोहल्ले का नाम दिया हुआ है। ठीक है, इस गली में रहते हैं। देखिए हम सब लोग चाहे जहाँ कहीं भी रहते हैं, किसी भी गली में मोहल्ले में रहते हैं, ठीक है, तो हम सबों ने बचपन से पढ़ा है कि बड़े शहरों या स्थानों के साथ हम लोग प्रीपोजिशन इन का प्रयोग करते हैं, जबकि छोटे शहरों या स्थानों के साथ हम लोग प्रीपोजिशन एट का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे जो भी गली या मोहल्ला होता है ये छोटा प्लेस माना जाता है, इन सभी के साथ हम लोग प्रीपोजिशन एट का प्रयोग करते हैं, न कि इनका। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी एट। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे हम लोग को क्या पता करना है भाई, जेंडर पता करना है किसका, अंडरलाइन वर्ड का। ये देखिए ये है हमारा अंडरलाइन वर्ड, ठीक है, टॉय। अब टॉय क्या होता है, नॉन लिविंग थिंग्स होता है। यदि लिविंग होगा तो उसके तीन टाइप होते हैं, या तो वो मैस्कुलिन होगा यानी कि पुल्लिंग होगा, या तो वो स्त्रीलिंग होगा, या कोई ऐसा नाउन होगा जिसका प्रयोग दोनों ही जेंडर में होता है, जैसे टीचर, ठीक है, डॉक्टर, एडवोकेट, ये सब मेल भी होते हैं फीमेल भी होते हैं, तो उसको हम लोग कहते हैं कॉमन जेंडर। अब चूंकि जो टॉय है ये बना हुआ है रबर का, ये क्या है, ये रबर बॉल है, ये नॉन लिविंग थिंग है। तो नॉन लिविंग थिंग्स का जो जेंडर होता है वो क्या होता है, न्यूट्रल जेंडर होता है। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर डी बनेगा। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से चलते हैं आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, ये जो क्लॉस्ट्रोफोबिया है इसका क्या बताना है, इसका ओ डब्ल्यू एस बताना है इसके बदले, यानी कि ये जो क्लॉस्ट्रोफोबिया है ये किसका ओ डब्ल्यू एस है, ये किसका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है। सबसे पहले इस क्वेश्चन में ज़रा देखिए कि अपने बोर्ड के द्वारा जो क्वेश्चन पूछा गया है इसमें फोबिया का स्पेलिंग गलत है। तो सबसे पहले हम लोग फोबिया को ठीक कर लें। फोबिया का स्पेलिंग क्या होता है, तो फोबिया का स्पेलिंग ये होता है। ठीक है, अब इस क्लॉस्ट्रो का इसको ठीक करने का, ये जो ओ डब्ल्यू एस का सेक्शन होता है इसको ठीक करने का the best way होता है कि हम लोग इसके लिए इसका रूट वर्ड याद करें। अब रूट वर्ड के अकॉर्डिंग ये देखिए, ये जो क्लॉस्ट्रो है, ये जो क्लॉस्ट्रो है, क्लॉस्ट्रो का मतलब होता है कोई भी बंद, घिरी या ज़्यादा घनी आबादी वाली जगह। ठीक है, ज़्यादा घनी आबादी वाली जगह जो बंद हो, क्लोज्ड हो, ठीक है, भीड़ भाड़ वाला जगह, तो इसको हम लोग कहते हैं क्लॉस्ट्रो। ठीक है, अब इसके बाद देखिए इसके ऑप्शन को हम लोग रीड करना शुरू करें। Fear of narrow एनक्लोज्ड स्पेसेस मतलब जो नैरो जगह होती है, जो संकीर्ण जगह होती है, भीड़ भाड़ वाली जगह होती है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, तो इसी को हम लोग कहते हैं क्लॉस्ट्रो, ठीक है। Second option fear of open और पब्लिक प्लेसेस, एक ऐसा जगह जो खुला हो, ठीक है। इसके लिए हम लोग यूज करते हैं एगोरा। क्या यूज करते हैं? Agora, A G O R A, agora, यानी एगोरा का मतलब होता है ओपन स्पेस, खुली हुई जगह, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखें हम लोग, ये हाइट, हाइट क्या होता है भाई, तो हाइट का होता है एक्रो क्रेमनो। हाइट का क्या होता है root word? Acro, A C R O, acro, या क्रेमनो, C R E M N O, क्रेमनो। इसी में हम लोग फोबिया जोड़ देंगे तो ये फोबिया बन जाएगा, मेनिया जोड़ देंगे तो ये मेनिया बन जाएगा, ठीक है। तो ये इसके रूट वर्ड है। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, फियर और एवर्सन टू स्ट्रेंजर्स। स्ट्रेंजर्स के स्ट्रेंजर्स जो होते हैं, जो अपरिचित लोग होते हैं, विदेशी लोग होते हैं, अननोन होते हैं, उनका जो फियर होता है, तो उनके लिए हम लोग रूट वर्ड यूज करते हैं xeno, X E N O, xeno. Xeno का मतलब होता है फॉरेनर्स या फॉरेन थिंग्स, ठीक है। तो ये जो ऑप्शन नंबर डी था इसका हो गया ये जेनो। क्लियर। तो अब इस क्वेश्चन के आंसर की यदि हम लोग बात करें तो इसका आंसर क्या बनेगा, इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। क्या बनेगा? Option number A. Next चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, identify the expression that best transform the following sentence into passive. देखिए एक्टिव से पैसिव आपको कभी भी किसी भी क्वेश्चन का बनाना हो, किसी भी क्वेश्चन का अगर आपको बनाना हो तो हमने इसके लिए पहले से आपको बता रखा है, आप उस सेंटेंस में जाइए और सबसे पहले उस सेंटेंस के मेन वर्ब को पकड़िए। तो ये जो सेंटेंस है, ये जो क्वेश्चन है, इसका मेन वर्ब क्या है? मेन वर्ब है फॉलोइंग, ठीक है। अब इसके साथ देखिए ये वॉज लगा हुआ है, ठीक है। अब आप याद कीजिए वर्ब के कितने फॉर्म्स होते हैं, तो वर्ब के पांच फॉर्म होते हैं। ये जो हम लोग पढ़ते हैं वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ये सेकंड फॉर्म, ये थर्ड फॉर्म, ये फोर्थ फॉर्म और ये फिफ्थ फॉर्म। तो जो पांचवा फॉर्म होता है इसका टेंस क्या होता है? इसका टेंस होता है प्रेजेंट। क्या होता है? प्रेजेंट होता है। जो पहला फॉर्म होता है इसका भी टेंस क्या होता है? इसका भी टेंस होता है प्रेजेंट, ठीक है। ये जो सेकंड फॉर्म होता है इसका टेंस क्या होता है? तो इसका टेंस होता है पास्ट, ठीक है। ये जो फोर्थ फॉर्म होता है जिसको हम लोग आईएनजी फॉर्म कहते हैं, इसका टेंस हम लोग सीखते हैं कि इसका टेंस कंटिन्यूअस होता है। क्या होता है? कंटिन्यूअस होता है। प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर नहीं, बल्कि केवल कंटिन्यूअस हम लोग इसको समझते हैं। अब ये जो थर्ड फॉर्म होता है ये दो तरीके से हम लोगों को देखने को मिलता है। देखिए दो तरीके से कैसे देखने को मिलता है, तो ये हैव, हैव यानी कि हैव के पांच forms, have, had, had, having, has, ठीक है। तो हैव का कोई भी फॉर्म हो, इसके साथ यदि आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म देखने को मिलता है तो हम लोग इसी को क्या कहते हैं, इसी को हम लोग कहते हैं परफेक्ट। क्या कहते हैं? तो इसी को हम लोग कहते हैं परफेक्ट। अब वो प्रेजेंट से बिलोंग करेगा तो प्रेजेंट परफेक्ट, पास्ट से बिलोंग करेगा तो पास्ट परफेक्ट, और यदि वो फ्यूचर से बिलोंग करेगा तो उसी को हम लोग कहेंगे फ्यूचर परफेक्ट। बात समझ में आ गई।
आगे बढ़ते हैं, कुछ और आपको देखने को मिलता है। तो आपको और क्या देखने को मिलता है, तो ये इज एम आर, इसके साथ भी आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म देखने को मिलता है, तो इसको कहते हैं हम लोग पैसिव। और इसी तरीके से वॉज वर्ब के साथ भी आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म देखने को मिलता है, तो इसको भी कहते हैं हम लोग पैसिव। या फिर आपको बी हो, बिंग हो या बिन हो, बी हो, बिंग हो या बिन हो, इनके साथ भी आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म देखने को मिलता है। तो इन तीनों में से कोई भी फॉर्मेट आपको देखने को मिले, इसी को हम लोग कहते हैं उसका पैसिव। ठीक है, अब आइए इसका टेंस हम लोग यहाँ पे डिसाइड करें। तो सबसे पहले इसका टेंस हम लोग डिसाइड करें कि कौन सा टेंस है इसका। तो चूंकि ये जो वॉज है ये क्या है, ये है वर्ब का सेकंड फॉर्म। सेकंड फॉर्म होने के कारण इसका टेंस क्या हो गया, तो इसका टेंस हो गया पास्ट। टेंस क्या हो गया, पास्ट। अब ये जो फॉलोइंग है ये आईएनजी फॉर्म है, वर्ब का फोर्थ फॉर्म है, इसके कारण इसका टेंस क्या हम लोग कहेंगे, तो इसके कारण इसका टेंस हम लोग कहेंगे कंटिन्यूअस। क्या कहेंगे, कंटिन्यूअस। तो इसका टेंस क्या हो गया, ये जो सेंटेंस आपको गिवन है इसका टेंस क्या हो गया, इसका टेंस हो गया पास्ट कंटिन्यूअस। तो किसी भी कंटिन्यूअस का जब हम लोग एक्टिव से पैसिव बनाते हैं तो पैसिव में हम लोग यूज़ करते हैं बिंग। क्या यूज़ करते हैं, तो हम लोग यूज़ करते हैं बिंग प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। ठीक है, यदि ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस रहेगा तो बिंग के पहले इज एम आर लगेगा, पास्ट कंटिन्यूअस रहेगा तो बिंग के पहले यहाँ पे वॉज वर का प्रयोग होगा। ठीक है, अब आ जाइए इस क्वेश्चन में हम लोग देखें कि और हम लोगों को क्या-क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले ये था हमारा मेन वर्ब। ठीक है, इसके कारण ये पास्ट कंटिन्यूअस हो गया। ये हमारा मेन वर्ब है, मेन वर्ब का ये ऑब्जेक्ट है और मेन वर्ब का ये सब्जेक्ट है। ठीक है, तो अब इसका जो पैसिव बनेगा, पैसिव का जो वर्ब होगा इसके अकॉर्डिंग होगा, तो अस का हो जाएगा वी। अब आ जाइए ऑप्शन में देख लीजिए, चारों ही ऑप्शन में सब्जेक्ट लिखा हुआ है वी। तो वी के साथ हम लोग क्या यूज़ करते हैं, वॉज का या वर का, तो जाहिर सी बात है हम लोग यूज़ करते हैं वर का। ठीक है, अब वर हो गया, यहाँ पे देखिए यहाँ पे वर नहीं है, यहाँ पे वर नहीं है, तो ये दोनों ऑप्शन कैंसिल हो गए, यहाँ पे वर है। ठीक है, अब इसके साथ आपको क्या चाहिए, बिंग प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। आ जाइए चेक कर लीजिए, ये बिंग प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। अब आप में से कुछ बच्चों के मन में कंफ्यूजन होगा कि सर ये जो समबडी है ये क्यों नहीं लिखा है, क्योंकि पैसिव का मतलब हम लोगों ने बचपन से जो सीखा है, समझा है, या हमारा आपका जो माइंडसेट बना हुआ है वो क्या बना हुआ है, तो पैसिव का मतलब बाई, बाई का मतलब पैसिव। तो यहाँ पे होना चाहिए था बाई समबडी, बट ऐसा नहीं होता। क्यों नहीं होता, आप इसको ठीक से समझिए। एक्टिव का सब्जेक्ट यदि कोई भी ऐसा वर्ड हो जिसके लास्ट में वन या बॉडी लगा हुआ हो, वन या बॉडी लगा हुआ हो, तो पैसिव में इसका प्रयोग आप कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते। ज़्यादा बेहतर होता है कि आप इसका प्रयोग ना करें। ठीक है, चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बना, इस क्वेश्चन का आंसर बना ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, इस क्वेश्चन में क्या करना है, यहाँ पे हमें इस ब्लैंक स्पेस को फिल करना है। ठीक है, अब जरा ध्यान दीजिए, ये स्टूडेंट है। अब बोर्ड को हम क्लीन करते हैं थोड़ा सा, इस क्वेश्चन को हम लोग पढ़े। I know a lot of people, मैं ढेर सारे व्यक्ति को, बहुत सारे व्यक्तियों को जानता हूँ, ठीक है। मोस्ट ऑफ देम, जिन ज़्यादातर व्यक्तियों को हम जानते हैं, जिन बहुत सारे लोगों को हम जानते हैं, उसमें से बहुत सारे लोग क्या हैं, स्टूडेंट हैं, ठीक है। अब जरा देखिए, इसमें हम लोगों को आर्टिकल का प्रयोग करना है। आप जानते हैं आर्टिकल दो प्रकार के होते हैं, डेफिनेट आर्टिकल और indefinite article. Definite article the होता है, इनडेफिनेट आर्टिकल ए एन होता है, जिसको आप बचपन से जानते हैं। इस इनडेफिनेट आर्टिकल ए एन का प्रयोग हम लोग ऐसे व्यक्ति या वस्तु के साथ करते हैं जो अननोन होता है या जिसकी चर्चा पहली बार की गई होती है। लेकिन यदि व्यक्ति या वस्तु जाना पहचाना हो, जिसको हम लोग जानते हैं पहचानते हैं, जिसे हम लोग पहले से परिचित हो, या जो डेफिनेट स्पेसिफिक हो, निश्चित या विशेष हो, ठीक है, उन सभी के साथ हम लोग क्या यूज करते हैं, हम लोग आर्टिकल द का यूज करते हैं। यहाँ पे एक और भी कॉन्सेप्ट है जो हम सबों को सीखना चाहिए। सबसे पहले स्टूडेंट क्या होता है, तो स्टूडेंट होता है कॉमन नाउन, ठीक है। अब कॉमन नाउन का जो कॉन्सेप्ट है वो भी हम आपको यहाँ पे बताते चलें। देखिए, कॉमन नाउन यदि सिंगुलर हो तो उसके पहले किसी न किसी आर्टिकल का प्रयोग अवश्य होता है, नहीं कीजिएगा तो ग्रामर की गलती होती है, ठीक है। कॉमन नाउन यदि सिंगुलर हो तो उसके पहले किसी न किसी आर्टिकल का प्रयोग हम लोग अवश्य करते हैं, किंतु कॉमन नाउन यदि प्लूरल हो तो उसके पहले सामान्य तौर पे या सामान्य अर्थ में हम लोग किसी आर्टिकल का प्रयोग नहीं करते हैं। किंतु कॉमन नाउन यदि प्लूरल हो और उसका प्रयोग किसी निश्चित या विशेष अर्थ में किया जाए, या वो जाना पहचाना हो, या वाक्य में उसकी चर्चा दूसरी बार या उसके बाद हो रही हो, दूसरी तीसरी एंड सोन इस तरीके से हुई हो, तो उसके पहले हम लोग आर्टिकल द का प्रयोग करते हैं। अब आप जरा ध्यान से देखिए, ये जो स्टूडेंट है ये जाने पहचाने हैं, क्योंकि ये जो ज़्यादातर लोगों को जानते हैं उन लोगों में से, ये जो बहुत सारे लोगों को जानते हैं उनमें से बहुत सारे लोग क्या हैं, स्टूडेंट हैं। मतलब ये सारे के सारे स्टूडेंट परिचित हैं, ठीक है, इन सबों को आई जानता है। तो डिफरेंट सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, हम लोग यूज करेंगे आर्टिकल द का, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग चलते हैं यहाँ से अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे आपको क्या बताना है, यहाँ पे आपको दिए गए ऑप्शंस में से क्या चूज करना है। एक ऐसा वर्ड चूज करना है जो अपैरल का सिनोनिम्स नहीं है, ठीक है। अपैरल का सिनोनिम्स नहीं है। अपैरल का मीनिंग क्या होता है, अपैरल का मतलब होता है कपड़ा, पोशाक, कपड़ा या पोशाक। आ जाइए ऑप्शन में चले। क्लोथ का मतलब कपड़ा, ये हो गया सिनोनिम्स। अटायर, ये भी होता है कपड़ा, ये भी हो गया सिनोनिम्स। ऑब्वियस, ऑब्वियस का मीनिंग क्या होता है, क्लियर, स्पष्ट। क्या होता है, क्लियर, स्पष्ट, ठीक है। आउटफिट, ये क्या होता है, ये भी होता है पोशाक, कपड़ा, तो ये भी सिनोनिम्स हो गया, ये भी सिनोनिम्स हो गया, इसलिए ये आंसर नहीं होगा, ये आंसर नहीं होगा, ये आंसर नहीं होगा। चार में से तीन ऑप्शन कैंसिल हो गए, हमारे पास एक ही ऑप्शन बचा, ऑप्शन नंबर सी। तो इस क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलते हैं यहाँ से आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, गेट इन या get into someone's hair.
गेट इन या get into someone's hair, इसका मतलब क्या होता है इसको पहले समझिए। इसका मतलब होता है किसी को परेशान करना। परेशान करना मतलब उसका हाथ पैर खींच के नहीं, उससे झगड़ा करके नहीं, ठीक है, एक ही तरीके की बातें बार बार उससे पूछ के या लगातार किसी प्रकार का आप उससे क्वेश्चन पूछते रहिए, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछ पूछ के किसी को परेशान करने का जो फ्रेजल वर्ब होता है वो होता है get into someone's hair, get into someone's hair या गेट इन समवन्स हेयर। आइए इससे रिलेटेड ऑप्शन हम लोग ढूंढें। तो पहला ऑप्शन है continually annoy someone, annoy someone by always being near him, asking question. Question पूछ पूछ के बार बार किसी के पास रह के उससे बार बार क्वेश्चन पूछ के उसको क्या करना, एनॉय करना, परेशान करना। दूसरा क्या है भाई, have a fixed idea in one's mind, ये नहीं होगा, ये कैंसिल हो गया। Master the method of doing something, मतलब कुछ करने का या किसी प्रकार के चीज़ों को करने का आप मास्टर हो, ये एक्सपर्ट हो, ये भी नहीं होगा। चौथा ऑप्शन क्या, make oneself a part of something started by others so as to get some of the praise. मतलब कभी-कभी नहीं होता है, जैसे मान लीजिए कोई टेडी बियर बनाया हो, ठीक है, या आपके घर में आपकी माँ, दीदी, बहन जो भी हैं घर में मेंबर बनाने वाले, उन्होंने कुछ बढ़िया सा डिश बनाया हो, ठीक है, आप उसको उठाए और ले जाके पापा के सामने सर्व कर दिया आपने। आपने कहा देखिए पापा हमने कितनी बढ़िया चीज़ आज बनाई है। पापा ने कहा वाह बेटा आपने तो बहुत बढ़िया बनाया है, ठीक है। तो काम किसी और ने किया था, आपने प्रशंसा गेन करने के लिए, प्रशंसा प्राप्त करने के लिए उसको अपने नाम से या उसका श्रेय अपने नाम लेने का प्रयास किया, ये इसका मीनिंग है। तो ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। इस क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर ए बनेगा, ठीक है। यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, अगले क्वेश्चन में क्या करना है, तो अगला क्वेश्चन ये जो क्वेश्चन नंबर 39 है, ये हमारे नरेशन का। देखिए किसी भी नरेशन के क्वेश्चन को यदि आपको सॉल्व करना हो तो इसमें आपको कुछ बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना होता है। सबसे पहले आपको रिपोर्टिंग वर्ब ढूंढना होता है। तो ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब से, ये रिपोर्टिंग वर्ब, ये रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट, ठीक है। अब इसके आगे हम लोगों को क्या करना होता है, तो इसके आगे फिर हम लोगों को फाइंड करना होता है ये जो डबल इन्वर्टेड कॉमा वाला सेंटेंस होता है, ये जो डबल इन्वर्टेड कॉमा वाला सेंटेंस होता है, आप इसको चेक कीजिए, इसमें फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन कौन सा है। तो आई है हमारा first person, first person change करता है रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, अर्थात ये आई चेंज करेगा ही के अकॉर्डिंग, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब अगली बात, रिपोर्टिंग वर्ब का जो टेंस होता है, रिपोर्टिंग वर्ब का जो टेंस होता है वो यदि प्रेजेंट हो या फ्यूचर हो, रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस, टेंस यदि प्रेजेंट हो या फ्यूचर हो, तो डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो सेंटेंस लिखा हुआ होता है उसका टेंस कभी चेंज नहीं करता है। बात समझ में आ गई।
तो इस क्वेश्चन का आंसर हम कैसे ढूंढेंगे? सबसे पहले आई की जगह क्या यूज़ कर लेंगे, ही का यूज़ कर लेंगे, ठीक है। तो आई की जगह क्या लिखेंगे हम लोग, ही लिखेंगे, ठीक है। अब ही के साथ चूंकि इसका टेंस चेंज नहीं करेगा तो ही के साथ ये प्रेजेंट में है, आई के साथ यहाँ एम लगा हुआ है, ठीक है। जब इनडायरेक्ट बनाएंगे तो ही के साथ हम लोग क्या यूज़ करेंगे, इज़। क्या यूज़ करेंगे, इज़। आप आ जाइए सीधा ही इज़ को ढूंढ लीजिए, ठीक है। आइए यहाँ पे हम लोग चेक करें तो यहाँ देखिए ही इज़, एक ही ऑप्शन है, यहाँ पे वॉज लगा हुआ है कैंसिल, यहाँ वॉज लगा कैंसिल, यहाँ वॉज लगा कैंसिल। अब इस क्वेश्चन में एक और प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है इस क्वेश्चन में, इसको ठीक से हम आपके साथ आराम से डील करने का प्रयास कर रहे हैं क्योंकि ये क्वेश्चन दिया ही गलत है। क्वेश्चन सही है, इसके ऑप्शन गलत है। जब किसी भी क्वेश्चन को हम लोग डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते हैं तो सामान्य तौर पे हम लोग कंजक्शन के रूप में दैट का यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं, दैट का यूज़ करते हैं। कहाँ यूज़ करते हैं, तो थोड़ा सा बोर्ड को क्लियर करके हम समझाते चले। ये जो डबल इन्वर्टेड कॉमा लगा होता है, डबल इन्वर्टेड कॉमा को जब हम लोग यहाँ से रिमूव करते हैं तो उसके बदले हम लोग क्या यूज़ करते हैं, हम लोग यूज़ करते हैं दैट का। तो देखिए यहाँ पे दैट का यूज़ किया गया, यहाँ दैट का यूज़ किया गया, यहाँ भी दैट का यूज़ किया गया, बट इन तीनों का टेंस ही चेंज कर दिया गया है, तो ये हम नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये तीनों ऑप्शन गलत हो गए। ये क्वेश्चन टेंस के आधार पे सही है बट इसमें दैट का यूज़ नहीं किया गया है। तो ये पूरा का पूरा जो क्वेश्चन है, ये पूरा का पूरा क्वेश्चन क्वेश्चन मार्क के साथ है, डाउटफुल है। आप इस बात को ठीक से समझिए, इस बात को ठीक से समझिए। ऐसे सिचुएशन में इन्हीं कारणों से किसी भी एग्ज़ाम का जो रिजल्ट है वो पेंडिंग होता है और एग्ज़ाम ऐसे क्वेश्चन के कारण बच्चे इनका कंप्लेन करते हैं, इनके अगेंस्ट में केस करते हैं, ठीक है। आप भी केस कर सकते हैं, कहाँ पे, बिलासपुर हाई कोर्ट में, ठीक है, क्योंकि हम सबों का हाई कोर्ट कहाँ पे है, बिलासपुर में। तो यहाँ जब आप हाई कोर्ट में केस करेंगे तो कोर्ट ये डिसीजन देगा कि ऐसा कोई भी कैंडिडेट जिसने इनमें से किसी भी ऑप्शन को क्लिक किया हो, जो कैंडिडेट इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया होगा उसको फुल मार्क्स मिलेंगे, और ऐसे बच्चे जो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं किए होंगे उनको एक भी नंबर नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर अभी भी हम लोग क्या करेंगे, अभी भी हम लोग करना चाहेंगे ऑप्शन नंबर सी को, क्योंकि यहाँ पे that missing है। यहाँ पे यदि दैट लगा दिया जाए तो ये हमारा करेक्ट आंसर बनेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं हम लोग आज के अपने इस लास्ट क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन में भी देखिए ये क्या है, तो ये फिलर है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, आर न्यू मतलब हम लोगों का जो नया वाला कुछ है, is printed on recycled paper. Paper मतलब क्या होता है, कागज़, ठीक है। तो कुछ भी छापने का काम जो किया जाएगा वो स्टेशनरी वाले चीज़ों पे किया जाएगा, ठीक है, जो कागज़ कलम से लेखन सामग्री से संबंधित होगा, ठीक है, उसका यूज़ हम लोग करेंगे। आइए यहाँ पे ज़रा देखिए, ये स्टेशनरी, इसका मतलब होता है इमूवेबल, जो अचल हो, जिसमें मूवमेंट नहीं हो, ठीक है। जैसे बिल्डिंग है तो वो मूव नहीं करता है, ठीक है, इसको हम लोग क्या कहेंगे, स्टेशनरी।
और वो स्टेशनरी जो कागज़ कलम के संबंध में प्रयोग किया जाता है, लिखने पढ़ने के लिए यूज किया जाता है, उसका स्पेलिंग होता है एन ई आर वाई। क्या होता है? एन ई आर वाई। ये स्टेशनरी, यही है आपका होमोफोन्स। क्या है? श्रुति संभिन्नार्थक। ये भी स्टेशनरी, ये भी स्टेशनरी। आप बोल के देखिए दोनों का प्रोनाउंसिएशन बिल्कुल सेम जाएगा, बट दोनों के मीनिंग बिल्कुल अलग-अलग है और ये दोनों का स्पेलिंग गलत है, इसी को हम लोग कहते हैं मिस स्पेल्ट। ठीक है, तो ये दोनों स्टेशनरी के मिस स्पेल्ट वाले सेक्शन से बिलोंग करने वाले हैं। ठीक है, ये स्टेशनरी का स्पेलिंग नहीं होता, ये भी स्टेशनरी का स्पेलिंग नहीं होता। इन दोनों का स्पेलिंग करेक्ट है बट दोनों का मीनिंग अलग-अलग है। चूंकि यहाँ पे कागज़ की चर्चा की गई है इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। तो आशा करते हैं कि आप सबों के आंसर और जितने भी English के किसी भी क्वेश्चन में इस 10 क्वेश्चन में पूछे गए आपके पटवारी एग्जाम 2022 में English के जो 10 क्वेश्चन पूछे गए उनमें से किसी भी क्वेश्चन में अब आपको किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट नहीं होगा। इन्हीं के साथ हम अपने इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। आप सबों का बहुत-बहुत आभार, बहुत-बहुत धन्यवाद।